Hello everyone, welcome back to Rana Academy. देखिए, आप ऑलरेडी जानते हैं कि हम calorimetry के Previous Year Questions discuss कर रहे हैं और आज के लेक्चर के अंदर भी हम उसके रिलेटेड न्यूमेरिकल जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इस channel पे नए हो तो पहले जल्दी से इस channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि हमारा ये जो channel है वो अच्छे से ग्रो कर सके। और हाँ, ऊपर जितने भी channel और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, आज का जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 26। कहता है define the specific latent heat of vaporisation of a substance. देखिए, syllabus के अकॉर्डिंगली देखा जाए तो आपका specific latent heat of fusion जो है वो आपका syllabus का पार्ट है, बट 2006 के अंदर लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी हुआ करता था। एंड इसका मतलब कोई इतना मुश्किल नहीं है। इसका मतलब ये होता है amount of heat required to change the state of 1 KG of water into vapour. तो वो हमारा बेसिकली यहाँ by keeping the temperature constant, ये लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो हमारा specific latent heat of vaporisation लिखा जाता था। नेक्स्ट है आपका what is the principle of calorimetry. तो देखो, जब हम किसी भी दो आ, जैसे चीज़ों को आपस में मिक्स करते हैं तो उस टाइम एक जो है वो हमारा हीट लॉस करता है और दूसरा जो है वो हीट गेन करता है। तो ये प्रिंसिपल ऑफ calorimetry ये कहता है कि एक सब्सटेंस जितना हीट लॉस कर रहा है उतना ही हीट दूसरा सब्सटेंस जो है वो गेन करेगा। बाकी प्रॉपर आंसर आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप चाहें तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एंड uh, ये लिखा है प्रिंसिपल ऑफ calorimetry क्या कहता है, तो principle of calorimetry states that when two or more bodies at different temperature are brought into the thermal contact and if no heat is allowed to escape to the surroundings, then the total heat lost by a hot body must be equal to the total heat gained by the cold body. ठीक है, ये आपकी स्टेटमेंट है। चलिए अब आपको लेके चलता हूं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये क्वेश्चन जो है, इस क्वेश्चन को आपने थोड़ा सा समझना है, आराम से समझ में आया तो कोई मुश्किल नहीं है। कहता है a piece of ice is heated at a constant rate, the variation of the temperature with, with heat input is shown in the graph here. तो ये ग्राफ में देख सकते हो, यहाँ पे आपको टेम्परेचर दिया है, यहाँ पे आपके पास टाइम आपको दिया हुआ है। कहता है कि what are represented by A B and C D. देखिए, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो ए बी है इसके सामने का जो टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेल्सियस है। ये एक स्ट्रेट लाइन जो यहाँ पे बनी है, horizontal line parallel to the time axis, ये हमें ये बताता है कि कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है कि ये जो ए बी लाइन है ये स्टेट चेंज को रिप्रेजेंट कर रही है। अब स्टेट चेंज का मतलब क्या है कि 0 डिग्री सेल्सियस के अंदर ये जो बॉडी है ये आपकी मेल्ट हो रही है, तो ये आपका एक तरह से मेल्टिंग पॉइंट है। ठीक है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, मेल्टिंग पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है। बी के बाद जब वो पूरी तरह मेल्ट हो चुका है, मतलब लिक्विड बन चुका है, ये आइस है तो लिक्विड बन जाएगा, मतलब पानी बन जाएगा। उसके बाद टाइम बीतते बीतते इसका जो टेम्परेचर है वो भी आपका, अ, बढ़ता जा रहा है। एंड, अ, जैसे वो सी पॉइंट पे पहुंचेगा, मतलब जब उसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, उसके बाद आप देख सकते हो कि सी से डी टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर भी आपका स्टेट चेंज हो रहा है। तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हो 100 डिग्री सेल्सियस का, ये बॉइलिंग पॉइंट है, क्योंकि इस पॉइंट के अंदर आपका जो लिक्विड है वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। कहते हैं कि what conclusion can you draw, uh, regarding the nature of the ice, uh, from the above graph. तो नेचर ऑफ आइस के बारे में देखिए, एक बात आप भी जानते हो कि यहाँ पर जो आइस का टेम्परेचर है वो माइनस टेन डिग्री सेल्सियस है। इसका मतलब ये है कि, uh, बाय एडिंग द इम्प्योरिटी और बाय इंक्रीजिंग द प्रेशर इसके मेल्टिंग पॉइंट को डाउन किया गया है। देन ये टेम्परेचर गेन कर रहा है। गेन करने के बाद जैसे वो 0 डिग्री सेल्सियस पे आएगा तो अब जो अमाउंट ऑफ हीट इसको मिलेगी उसका नाम है लेटेंट हीट, जिसका काम होता है स्टेट का चेंज करना। स्टेट चेंज का मतलब होता है solid to liquid, liquid to gas. ठीक है, तो ये है स्टेट चेंज का मतलब, बट इसमें टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आता है। सो उस हीट को लेटेंट हीट का हम नाम देते हैं। आई होप आपको ये क्वेश्चन और उसका ये आंसर समझ में आ गया होगा। बाकी वो यहाँ पे मैंने इसका आंसर प्रॉपर दिया भी हुआ है, आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब बात करेंगे 4 मार्कर क्वेश्चन की। इसमें ज़्यादातर जो भी क्वेश्चन या आते हैं वो क्वेश्चन नहीं बल्कि बेसिकली न्यूमेरिकल्स होते हैं। तो न्यूमेरिकल मैं पहले ही आपको बहुत सारे करवा चुका हूँ। अब मैं क्या करूँगा कि, अ, अब मैं आपको हर एक क्वेश्चन का एक प्रॉपर हिंट दे दूँगा, सॉल्व आप करेंगे, आंसर मैं आपको दे दूँगा, आंसर मैच जरूर कर लेना आप अपना, बट मैं आपको ट्राई करूँगा कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं करवा दूँ। प्रॉब्लम यह है कि बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल्स है और एक ही टाइप के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज के बेस पे आए हुए हैं। तो करना शुरू करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे इस 28 नंबर के क्वेश्चन की। अब 28 के अंदर कहता है कि a piece of ice of 60 gram is dropped into 140 gram of water at 50 degree Celsius. Calculate the final temperature of water when all the ice has melted. देखिए एक बात आप भी अच्छी तरह जानते हो कि हमारे पास मान लेते हैं, मैं आपको थोड़ा सा इसको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि क्लैरिटी आए कि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे। देखिए जो हमारे पास यहाँ पे पानी है ना, जो पानी है, पहले हम पानी की बात कर लेते हैं। पानी का जो मास है वो 140 ग्राम है और इसका टेम्परेचर है 50 डिग्री सेल्सियस। इसमें इस बार जो बर्फ हम डाल रहे हैं, ठीक है, बर्फ जो डाल रहे हैं उस बर्फ का मास है 60 ग्राम और इसका टेम्परेचर अगर नहीं दिया तो मतलब ये 0 डिग्री सेल्सियस में ही है। अब जब ये बर्फ इसमें डालेंगे तो सबसे पहले मन में यही आता है कि ये जो पानी है इसका टेम्परेचर, जो कॉमन टेम्परेचर होना चाहिए वो 0 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। जब आपके दो सब्सटेंसेस, जैसे ये सब्सटेंस और ये सब्सटेंस, पहले बात तो इन दोनों की जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है वो डिफरेंट होती है, आइस की कम होती है, पानी की ज़्यादा होती है। इसके अलावा दोनों का मास भी डिफरेंट है, जिस वजह से ये दोनों के दोनों 0 डिग्री सेल्सियस में तो नहीं रहेंगे। तो मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एक कॉमन टेम्परेचर अचीव होगा जो कि टी है। तो ये जो पानी है, ये पानी अपने टेम्परेचर को 50 से टी तक लेके आएगा और ये जो बर्फ आप देख रहे हो, ये पूरा का पूरा बर्फ आपका सबसे पहले तो होगा मेल्ट, और मेल्ट होने के बाद उसके बाद उसका टेम्परेचर में राइज आएगा फ्रॉम 0 टू, uh, टी डिग्री सेल्सियस। तो मोटी-मोटी बात ये है कि हीट गेन बाय आइस, ठीक है, is equal to heat lost by water, heat loss by water. अब बात को समझे please. Heat gain by ice में सबसे पहले उसमें मेल्ट हुआ है, प्लस उसका जो टेम्परेचर है उसमें इंक्रीज आया है। इसमें इसका जो टेम्परेचर है वो डाउन हुआ है। जब कोई चीज मेल्ट होती है तो हम M इंटू एल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। बाद में उसका टेम्परेचर राइज हुआ तो एम सी डेल्टा टी के अंदर, ये मैं लिख देता हूं पहले एक बार, डेल्टा टी ये किसका है, ये अभी बात हो रही है पानी की, जो ये आइस पानी बन चुका है उसके लिए है, ये आइस के लिए है आपका। और यहाँ पे क्या आएगा, M of water, specific heat capacity of water and change in temperature of water लिया जाएगा, ठीक है। अब सबसे पहले मास 60 ग्राम है और ये सब ग्राम में दिया तो कुछ कन्वर्ट करने की आपको जरूरत नहीं है। तो देखिए हम यहाँ पे करेंगे 60 ग्राम जो मास दिया हुआ, और लेटेंट हीट ऑफ आइस ये देखो लिया हुआ है ना 336, तो 336 यहाँ पे लिखेंगे। प्लस नेक्स्ट है मास ऑफ, uh, वाटर, वो देखो ये जो बर्फ था यही बर्फ पिघल कर पानी बना है तो उसका मास भी 60 ग्राम ही लेंगे, तो 60 ग्राम इंटू इसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पानी की 4.2 आपको यहाँ पे दी हुई है।
is equal to, एक गलती जरूर हुई है, मैं इसको साथ के साथ ठीक कर लूँ नहीं तो रह जाएगा, क्योंकि टेम्परेचर में अब जो चेंज है वो क्योंकि पिघलने के बाद उसका टेम्परेचर ज़ीरो से टी तक होके जाएगा ना, ज़ीरो से टी होगा, इसलिए यहाँ पर टी माइनस ज़ीरो किया जाएगा इज इक्वल टू, अब ये जो ब-, पानी है आपका ये है 140 पे ग्राम, इसका भी 4.2 है और इसका टेम्परेचर 50 से टी हुआ है, तो यहाँ पे 50 माइनस टी मैं कर दूंगा। तो ये चीज़ आपने यहाँ पे करनी थी, ठीक है। अब एक काम करता हूँ जल्दी से, पहले तो मैं ले आता हूँ अपना कैलकुलेटर ताकि मैं सॉल्व करूँ, टाइम बहुत लग जाएगा यार अगर मैं सॉल्व करने बैठ गया तो। तो सबसे पहला तो है हमारा 60 और इंटू 336, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करते हो तो आपके पास आएगा that is 20160, when you solve it आपका ये बनता है, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद, इसके बाद प्लस का साइन कर देते हैं। अच्छा, अब आ जाता है नेक्स्ट आपका कि 60 इंटू 4.2 मैंने किया तो ये बन गया आपके पास यहाँ पर दैट इज 252 टी, ये मेरे पास आएगा इज इक्वल टू, अब यहाँ पर क्या होगा कि 140 इंटू 4.2 इंटू 50 होगा, उसी तरह 140 इंटू 4.2 इंटू माइनस टी होगा, तो मतलब दो अलग टर्म्स बनेंगे मेरी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं 140 इंटू 4.2 इंटू 50 मैंने किया तो इससे मेरा आंसर बन गया है दैट इज, uh, 29400, ठीक है जी, ये बन गया। यहाँ पे आ गया माइनस और उसके बाद, हाँ, 140 इंटू 4.2 तो ये 588 मेरा यहाँ पे बन जाएगा, तो ये आ गया 588 दैट इज टी, ये मेरे पास यहाँ पे मुझे मिल गया। अब ये इधर जाएगा, मतलब हो गया 252 T plus 588 T is equal to 29400 minus 2160। तो ये अब आपने फर्दर सॉल्व इसको करना है। तो अब पहले इन टीज को ऐड कर लेते हैं, है ना। तो two five eight eight plus two five two किया तो 840 आपके पास यहाँ पे मिलेगा, तो 840 टी तो आपको यहाँ मिल गया इज इक्वल टू, अब मैं क्या करने लगा हूँ, 29400 में माइनस कर दूंगा 2160 को, तो व्हेन यू सॉल्व इट आपका आंसर इसमें, अ, बनेगा दैट इज नाइन 240, तो मतलब अब टी जो है वो आएगा 9240 डिवाइड बाय 840 किया जाएगा, ठीक है। तो बस जो भी आंसर है उसको हम डिवाइड कर देते हैं 840 के साथ, तो फाइनल हमारा आंसर आ चुका है वो है 11, और, अ, क्योंकि केल्विन लिखा है तो मैं इसमें केल्विन ही लिख देता हूँ। सो 11 केल्विन जो है वो आपका फाइनल आंसर है। I hope आपको ये अच्छी तरह बेटा समझ में आया होगा कि किस तरीके से आपने ये न्यूमेरिकल को सॉल्व करना था। चलिए अब आपको लेके चलता हूं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 29 की। कहता है कि 104 gram of water at 30 degree Celsius is taken in the calorimeter made of copper of mass 42 gram. So when a certain mass of ice at 0 degree Celsius is added to it, the final steady temperature of the mixture after ice has melt was found to be 10 degrees Celsius. So find the mass of ice added. यह हमने पहले भी बहुत बार किया है और ये बहुत ही ना फेमस टाइप के, अ, न्यूमेरिकल है। इसको ढंग से करना, फोर मार्कर का है, अच्छे से, अच्छे से करना, मतलब इसको समझना ये है क्या। बाकी तो मैं सॉल्व करके दूंगा ही आपको, बट एक बार आप समझे, और हमने किया भी हुआ है यार, बहुत बार कर लिया। सबसे पहली बात, आपको एक कैलोरीमीटर दिया हुआ है। कैलोरीमीटर का इस बार जो मास है आपका, मतलब कॉपर वाला के वेसल का होता है ना, तो वो 42 ग्राम आपको दिया है। अगर आप मुझसे पूछें कि टेम्परेचर इस कैलोरीमीटर का क्या होगा, इनिशियल टेम्परेचर, तो मैंने आपको पहले भी कहा है, जब कभी भी वेसल मेंशन किया जाता है तो वेसल का टेम्परेचर वही होता है जो उसके अंदर डले हुए कंटेंट का होता है। अब इस केस में जब आप देखेंगे तो पड़ा हुआ देखो, आप ऊपर देखो, उसमें लिखा है कि 104, 104 ग्राम आपके पानी का है, उस पानी का टेम्परेचर है 30 डिग्री सेल्सियस। तो इसका मतलब हुआ कि इस कॉपर के वेसल का टेम्परेचर भी 30 डिग्री सेल्सियस ही होगा। इसके बाद इसके अंदर बर्फ डाली गई है, बर्फ आपका है 0 डिग्री सेल्सियस पे। अब क्योंकि ये 0 डिग्री सेल्सियस पे है और उन्होंने कहा है कि फाइनल टेम्परेचर आपका 10 डिग्री सेल्सियस है, तो बर्फ में दो चीज़ें होंगी। पहला, वो आपका मेल्ट होगा, मेल्ट होने के बाद उसके टेम्परेचर में राइज आएगा। तो अब हम करते हैं कि क्या करना है। तो सबसे पहले आएगा बेटा कि heat gain, heat gain by ice is equal to heat लॉस बाय वाटर, पानी ने भी अपना हीट लॉस किया है, प्लस साथ साथ क्योंकि अगर वेसल दिया है तो आप उसका भी लिखेंगे हीट लॉस बाय कैलोरीमीटर। देखिए अब हीट गेन बाय आइस का मतलब होता है कि पहले तो वो मेल्ट हुआ, मेल्ट होने के बाद उसका जो टेम्परेचर है उसमें आपका इंक्रीज आया है। तो मेल्ट होने का मतलब हुआ mass of ice into latent heat of ice use करूंगा इसका, क्योंकि टेम्परेचर राइज हुआ है और वही आइस जो है मेल्ट होकर पानी बनी है तो मास मैं वही लूँगा, लेकिन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी मैं पानी की लूँगा क्योंकि अब वो पानी बन चुका है। Into change in temperature zero से टेन होने वाला है ना, तो ज़ीरो से मैं उसको टेन कर दूंगा, मतलब बेसिकली टेन माइनस ज़ीरो होना था। अभी मैं इसको साथ के साथ ठीक भी कर देता हूँ, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा that is ten minus zero कर दिया। That should be equal to heat lost by water, water तो मास ऑफ वाटर, ठीक है, specific capacity of water and change in temperature of water आप यूज करेंगे। साथ में हीट लॉस्ट बाय कैलोरीमीटर, तो मास ऑफ कैलोरीमीटर, ठीक है, specific capacity of calorimeter and change in temperature of calorimeter आप यहाँ करेंगे। मास ऑफ आइस मुझे फाइंड करनी है, तो मास ऑफ आइस अगर मैं कॉमन ले लूँ तो अंदर आ जाएगा एल ऑफ आइस, तो एल ऑफ आइस मतलब है latent heat of fusion of ice जो कि थ्री थर्टी सिक्स हमें दिया हुआ है। इसमें से अगर मास ऑफ आइस कॉमन निकालूं तो specific heat capacity of water जो कि फोर पॉइंट टू है और साथ में टेन मल्टीप्लाई हो जाएगा इज इक्वल टू, फिर ये आ जाएगा मास ऑफ वाटर। अब जो पानी अंदर डाला है उसका मास हंड्रेड एंड फोर ग्राम है, क्योंकि ये ग्राम है तो इसलिए कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं है। Into specific heat capacity of ये, तो ये फोर पॉइंट टू और साथ में चेंज इन टेम्परेचर, क्योंकि थर्टी इनिशियली था बाद में टेन हो गया तो चेंज ट्वेंटी का आया है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। प्लस कैलोरीमीटर का मास फोर्टी टू दिया हुआ है, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज़ीरो पॉइंट फोर हमें दी हुई है, आप यहाँ देख सकते हो। और साथ ही साथ आपको चेंज इन टेम्परेचर इसमें भी ट्वेंटी ही रहेगा, क्योंकि जो उसके कंटेंट का टेम्परेचर चेंज होता है वही उस वेसल का टेम्परेचर चेंज होता है। इस बारे में गलती मत करना कभी भी, ठीक है जी। और इसी वजह से यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपका ट्वेंटी लिया जाएगा। बस जी, अब मुझे थोड़ा सा इसको सॉल्व करना है, तो लीजिए अब मैं फटाफट आपके सॉल्व कर देता हूँ। तो थ्री थ्री सिक्स को मैं ऐड करूँगा फोर्टी टू के साथ, ठीक है, तो थ्री सेवेंटी एट तो मुझे यहाँ पर मिल जाएगा, तो ये आ गया थ्री सेवेंटी एट, ठीक है। व्हेन यू सॉल्व इट आपको ये मिलेगा। अच्छा, अगले केस में क्या है, हंड्रेड एंड फोर है, उसमें मल्टीप्लाई होगा आपका फोर पॉइंट टू और मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी, तो आपका जो सॉल्व करने के बाद आंसर बनता है वो है eight seven three six. When you do this आपका सॉल्व करके ये वाला आंसर आपका बन जाएगा। ठीक है, अच्छा जी, प्लस कर देते हैं, साथ में मुझे करना है forty two multiply by zero point four, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय आपका ट्वेंटी। ठीक, तो हमारा फाइनल जो है multiply by twenty, multiply by twenty है ना, या तो थ्री थ्री सिक्स, तो आपका थ्री थ्री सिक्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। सो अब एम ऑफ आइस मुझे निकालना है। ठीक है, अब एक काम करते हैं ना, थ्री थ्री सिक्स में ऐड कर देते हैं एट सेवन थ्री सिक्स को, तो आपका nine zero nine zero seven two मिलेगा, डिवाइड बाय थ्री सेवेंटी एट आपने करना है। तो डिवाइड बाय थ्री सेवेंटी एट जब आप करते हो, आपका जो आंसर है वो ट्वेंटी फोर ग्राम आपको यहाँ मिल जाएगा। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला जो न्यूमेरिकल था वो सॉल्व करना था। इजी है ना यार, लेंथी जरूर है, कैलकुलेशन है मैं मानता हूँ, बट इजी बहुत है। इसके पीछे अपना जो आप ऑप्शन सेलेक्ट करते हो वो छोड़ना मत, ये बहुत इजी इजी होते हैं, आराम से आपके अच्छे मार्क्स बन जाएँगे। ठीक, आगे बढ़े। तो हाँ, मैंने यहाँ पे प्रॉपरली सॉल्व करके दिया हुआ है, बट मैंने आप पे, आपके लिए वहाँ पे कर ही दिया हुआ है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की। ठीक है, इन सभी के अंदर ना यार एक ही चीज है, मतलब डिफरेंस कोई ऐसा सच है नहीं है, और हर एक को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। सो देखिए कैसे करेंगे बेटा। तो सबसे पहले कहता है कि heat energy is supplied at a constant rate of hundred, constant rate to hundred gram of ice at zero degree Celsius. The ice is converted into water at zero degree Celsius in two minutes. How much time will be required to raise the temperature of water from zero degree Celsius to twenty degree Celsius? ठीक है, बहुत ज़्यादा, अ, इजी है, इट इज इजी। देखिए क्या हो रहा है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, शायद आपको समझ में आए। हमारे पास यहाँ पर एक आइस है, वो आइस जो है वो है हंड्रेड ग्राम की, ठीक है, उसका टेम्परेचर है जीरो डिग्री सेल्सियस। कहता है कि वो मेल्ट हो रहा है, मेल्ट होने, मेल्ट होने में इसको दो मिनट का टाइम लगता है। ठीक है, तो पहले तो मैं ये देखता हूँ कि जो भी हीट सप्लाई इसको मिल रही है उसकी पावर क्या है, क्योंकि उसी पावर का इस्तेमाल करके मैं सेकंड पार्ट को सॉल्व करूँगा। मतलब मैं समझाता हूँ, डोंट वरी। तो जब कोई चीज मेल्ट होती है तो क्यू क्या होता है हमारा, एम इंटू एल होता है ना। तो मास मेरा हंड्रेड ग्राम है और एल जो है वो थ्री थ्री सिक्स मेरे को दिया हुआ है।
इसलिए 33600 जूल ऑफ हीट की यहाँ पर, अ, मतलब आप कह सकते हो इसने एब्जॉर्ब किया है, तब जाके ये 2 मिनट में मेल्ट हुआ है। तो अगर मुझे पावर को फाइंड करना है तो पावर अपॉन, अ, पावर जो होता है वो आपका, अ, जूल पर सेकंड, मतलब ये हो गया कि क्यू बाई टी के बराबर होता है। हमेशा याद रखें बेटे, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं बट ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। तो, अ, यहाँ पे आ गया 33600 जूल डिवाइड बाय 2 मिनट है। अब ये मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करना ही पड़ेगा आपको ताकि वॉट में आंसर आए। तो टू इंटू वन ट्वेंटी आप करके इसका आंसर जो है वो अपना निकाल लेंगे। सो, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका 280 जूल पर सेकंड आपका यहाँ पे आंसर मिल जाता है, जिसको आप 280 वॉट भी कह सकते हो। ठीक है, तो ये पावर है। तो ये पावर लगातार इतनी सप्लाई करता जा रहा है। अब उसने कहा कि जब वो एक बार मेल्ट हो गया तो मेल्ट होने के बाद इसका जो टेम्परेचर है वो 20 डिग्री सेल्सियस पे लेके जाना है। तो उस टाइम मतलब वो कितने टाइम में होगा, तो मैंने तो आपको, अ, ये क्या कहते हैं उसको पावर बता दी हुई है कि ये पावर क्या है। तो देखिए सबसे पहली बात, जब टेम्परेचर में चेंज आता है तो टेम्परेचर होता है बेटा आपका एम सी डेल्टा टी, पहली बात। अ, क्यू जो है वो होगा पावर इंटू टाइम, आपको यहाँ पे देख सकते हो। तो देखो टाइम निकालना है, पावर तो मुझे पता ही है इसलिए पहले निकाला था। अब यहाँ पे मास जो है वो तो 100 ही रहेगा, 100 है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी 4.2 की और चेंज इन टेम्परेचर 20 का रहेगा। टाइम क्योंकि निकालना है तो 100 into four point two into twenty divided by two eighty मैं यहाँ पे कर दूंगा। ठीक है, सो, अ, हमने यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है। तो फाइनल आंसर जो है आपका यहाँ पर पहले तो आता है, अ, थर्टी, थर्टी सेकंड्स में आपका आंसर आता है। अ, अगर आप यहीं पे छोड़ दो बिल्कुल आपका सही है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आप मिनट में निकालना चाहते हो तो 30 सेकंड्स को 60 से आप डिवाइड कर दीजिए, आपका 0.5 मिनट आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो आप चाहें तो यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट बेसिक था कि आपको समझ आना चाहिए कि ये एक्चुअली हो क्या रहा है। ठीक है जी, चलिए बाकी ये आपके सामने यहाँ पे सॉल्व किया हुआ है, आप चाहे तो देख भी सकते हो। बात करते हैं 31 नंबर की। एक्चुअली न्यूमेरिकल ही न्यूमेरिकल है, क्या करें, <laughs> 4 नंबर में आते जाते न्यूमेरिकल। हाँ एक बात बता दूं, जो अभी मैं न्यूमेरिकल करा के हटा वो बहुत इंपॉर्टेंट टाइप का न्यूमेरिकल है, प्लीज उस पर अच्छे से फोकस करना। ठीक है, आजकल वो ज़्यादा आते हैं, पावर वाले ज़्यादा आते हैं। चलिए अब आपको 31 नंबर करके दिखाया जाए।
तो कहता क्या है, कहता है कि 40 gram of ice at 0 degree Celsius is used to bring down the temperature of certain mass of ice at 60 degree Celsius to, uh, 10 degree Celsius. ठीक है, मास ऑफ वाटर तभी बोलूँ <laughs> क्या हो गया। तो find the, uh, mass of water use. ठीक है, बहुत ज़्यादा, uh, मतलब आसान है, आराम से आप कर पाओगे। तो देखिए सबसे पहली बात आपको मैं यहाँ पे समझा देता हूँ कि आपके पास एक आइस है, ठीक है, अ, इसने बोला है द मास ऑफ वाटर, ठीक है ठीक है समझ गया। अ, ये 40 ग्राम आपके पास यहाँ पे है, इसका जो टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। कहता है कि, अ, आपने उसको एक पानी में डाला, उस पानी का टेम्परेचर इनिशियली 60 था और 60 के बाद आपने उसको 10 डिग्री सेल्सियस में ले आए। अब ये कितना मास ऑफ वाटर है ये कैलकुलेट करना है। लेकिन एक बात आपको ये समझनी होगी प्लीज़ कि अगर ये बर्फ़ है तो पहले तो ये मेल्ट होगा, मेल्ट होने के बाद उसका टेम्परेचर कहाँ तक पहुंचेगा, 10 डिग्री सेल्सियस तक। इसलिए सबसे पहले आपके पास आएगा mass of ice, latent heat of ice, क्योंकि ये मेल्ट हुआ है, प्लस वही mass of ice specific heat capacity of water, क्योंकि वो मेल्ट हो चुका है, और change in temperature of water यहाँ पे आएगा। और जो पानी है वो हीट को, अ, क्या कर रहा है, लॉस करेगा यहाँ पे। तो हीट लॉस जो है मास ऑफ वाटर ये कैलकुलेट करना है, specific heat capacity of water use करेंगे और साथ में change in temperature of water यहाँ पे डाला जाएगा। सो मास ऑफ आइस 40 दिया हुआ है आपको, ठीक है, और ये ग्राम में है। इस बार अगर आप देखेंगे तो आपको सब कुछ यहाँ पे केजी में दिया है, या तो इसको केजी बना लीजिए या तो वो ग्राम बना लीजिए, बेटर है इसको ग्राम बना लो, उसके लिए डिवाइड बाय 1000 करना पड़ता है। तो आपका 336 यहाँ पे आ जाएगा, प्लस, अ, 40 क्योंकि मास वही है। उसी तरह 4200 डिवाइड बाय 1000 मतलब 4.2 आपके पास यहाँ पे आएगा, सो 4.2, और चेंज इन टेम्परेचर इसका 0 से 10 हुआ है तो इसलिए यहाँ पे 10 आ जाएगा, ठीक है, 10 माइनस 0 10। अच्छा, अब आ जाती बात इसकी, मास ऑफ वाटर यहाँ पे मुझे फाइंड करना है। Specific heat capacity of water में 4.2 सेम, और चेंज इन टेम्परेचर जो है वो आपका 60 से 10 हुआ है, इसी वजह से, अ, 60 माइनस 10 मतलब वैसे तो 50 हम यहाँ पे यूज करने वाले थे। ठीक है जी, ये सब हमने यहाँ पे किया हुआ है। सो 40 इंटू 336 सॉल्व किया हुआ है मैंने, तो 13440 आपका यहाँ पे आ जाएगा। 40 इंटू 4.2 इंटू 10 करेंगे तो 1680 आपका यहाँ पर आएगा। When you solve it you will get it, okay, uh, या ठीक है। और उसके बाद is equal to mass of water, और जब आप इसको सॉल्व करते हो तो आपका पास आता है 42, अ, ये आएगा ठीक है, तो ये आपका बन जाएगा, मैंने किया हुआ that is two ten, two ten आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। So mass of water will be obvious है इन दोनों का sum, that is one five one two zero divide by two one zero. देखो मैंने पहले इसलिए सोल्व कर लिया क्योंकि आपको गलत आंसर ना मिले, बट फिर भी अगर हो जाए तो कोई बात नहीं, मैं ठीक करके अपलोड दोबारा कर दूंगा। तो फाइनली एक्चुअली न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। जिस टाइम मैं सारे कर रहा था बहुत टाइम लग गया इसको करने में, तभी तो टाइम लग रहा है वीडियोस को डालने में भी, ठीक है, बट कोई नहीं, करने तो थे ही सारे हमने। तो फाइनली ये आपके पास यहाँ पर आंसर बन जाता है, that is 72 ग्राम। तो इस तरह से आपने ये करना था, ठीक है ना। देखिए ये यहाँ पे किया हुआ है, आप देख सकते हो। ऑलराइट, अब हम बात करते हैं 32 नंबर की। अब 32 नंबर की बात करते हैं तो 32 में कहता है कि 250 gram of water at 30 degree Celsius, 250 gram of water is present in a copper vessel of mass 50। Same वही चीज है, सेम वही चीज है। अब वो कह रहा है कि उसका टेम्परेचर डाउन लेके आना है आपने 5 डिग्री सेल्सियस तक। वही सेम चीज बार बार हम यही पढ़ते जा रहे हैं और मुझे लगता है कि आप लोगों को अब अच्छी तरह समझ में आ गया करना क्या है, राइट, ठीक है। सो देखिए सबसे पहले बात वही है कि कॉपर वेसल है, कॉपर वेसल जो है इसका मास 50 ग्राम है और इसका जो टेम्परेचर है वो क्या होगा, वही जो कंटेंट का है 30 डिग्री सेल्सियस। क्यों? क्योंकि जो पानी है उसका मास है 250 और उसका टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है। कॉमन टेम्परेचर 5 आ चुका है। यार मुझे लगता है अब आपको पता है क्या करना है हमने। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि काइंडली इसको खुद सॉल्व करो और उसके बाद मैच करो मेरे, अ, रिजल्ट्स के साथ। तो यहाँ पर, अ, जब आप इसको सॉल्व करते हो तो आपका ये, ये क्या है, ये आपका, अ, ये मास ऑफ आइस तो निकालना है ना, जीरो डिग्री सेल्सियस है। तो सबसे पहले वही बात है यार, ये मेल्ट करेगा और मेल्ट होने के बाद वो टेम्परेचर 5 तक पहुंचेगा, ठीक है। तो पहले हम आइस के बारे में सब लिख लेते हैं। देखिए क्या आ जाएगा आइस का, मतलब बेसिकली यार अगर मैं ये बोलूँ इसको इस तरीके से तो वो बेटर है कि heat, heat gained, gained by ice is equal to heat loss by water plus पानी के साथ कैलोरीमीटर। अब कैलोरीमीटर जब आ गया, वेसल आ गया, तो फिर वो इंक्लूड करना है, बात खत्म है। उसके बाद है हीट लॉस्ट बाय कैलोरीमीटर, ये चलता रहेगा, ठीक है जी। So heat gained by ice, <coughs> तो ये मेल्ट हुआ, बाद में टेम्परेचर राइज हुआ, आपको पता है, तो मैं सीधा जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ। अ, उसके बाद एल ऑफ आइस है आपका, प्लस उसके बाद नेक्स्ट आएगा M of ice, specific heat capacity of water and change in temperature of water. I hope यार अब तक आपको आ जाना चाहिए, क्योंकि अब बहुत बार हमने ऐसे कर लिया है। हीट लॉस बाय वाटर की बात अगर मैं करूँ तो ये हमें mass of water, specific capacity of water, change in temperature of water plus अगर मैं कैलोरीमीटर की बात करूँ तो mass of calorimeter, specific heat capacity of calorimeter, change in temperature of calorimeter मुझे करना है। सो मास ऑफ आइस मुझे निकालना है जी, अंदर आ जाएगा एल ऑफ आइस। अब ये देखो ये सब केजी कुजी में दिया हुआ है बट मास ग्राम्स में दिए हुए हैं, तो मैं सभी स्पेसिफिक्स वालों को डिवाइड बाय थाउजेंड कर दूँगा। तो इससे क्या होता है ना कि वो थोड़ा सा ईज या फिर थोड़ा जल्दी आ जाएगा। और अगर आप चाहते हो कि यार ऐसे नहीं करना है, इस पर हम एक बार हम बिना उसके करके दिखाओ, तो बिना उसके भी करके दिखा देता हूँ। तो ये आपका three three six into ten की पावर थ्री है, प्लस स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी यहाँ पे आपको दिया हुआ है फोर्टी टू हंड्रेड आपको दिया हुआ है, ठीक है, into the M I common निकाल चुका हूँ मैं। जो change in temperature of water जो है वो आएगा जीरो से फाइव, तो इंटू फाइव आप कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, ये हो गया इज इक्वल टू, अब ये क्या है, ये है mass of water, mass of water वो 250 ग्राम आपको दिया हुआ है, तो 250 ग्राम है तो उसको भाई अब 250 डिवाइड बाय थाउजेंड भी करना पड़ेगा क्योंकि केजी में कन्वर्ट करना है। देखो अगर आप चाहते हो कि केजी में सारा रहे तो उसमें रखना पड़ेगा। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी 4200 है, चेंज इन टेम्परेचर की बात करें 30 से 5 मतलब 25 का चेंज आया है, ठीक है, प्लस मास ऑफ कैलोरीमीटर 50 ग्राम है तो उसको डिवाइड बाय थाउजेंड भाई ये भी करना पड़ेगा, into specific heat capacity of vessel है 400, ठीक है, into change in temperature 25 का है। तो बस जी अब आपके पास हमने इसको सॉल्व करना है। तो देखो इसके लिए अगर आपको 10 की पावर में प्रॉब्लम आती है ना तो जीरो जीरो कर दो, मतलब three three six zero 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 plus इनका मल्टीपल, तो इस तरह से सॉल्व कर लो तो वो ईजी हो जाएगा, ठीक है जी। तो, तो ये क्लियर है ना जो मैंने यहाँ पे किया आपका, गुड। तो अब मैं आपके लिए इसको सॉल्व भी कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि भाई हम क्या कर रहे हैं। तो मास ऑफ आइस जो है, अब ये मैंने सॉल्व प्रॉपरली मैं करके एक बार दिखाता हूँ आपको कि कैसे करेंगे। सबसे पहले तो यार three three six zero zero, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अ, पहले तो ये नहीं करेंगे, एक मिनट, हाँ तो पहले तो करेंगे four two zero zero into five किया जाएगा, तो ट्वेंटी वन थाउजेंड आपके पास मल्टीप्लाई करने के बाद आता है। उसमें मैंने ऐड कर देना है, क्या ऐड करना है, three three six zero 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 को। तो when I add it तो मेरे पास यहाँ पर, मैं इसलिए कर रहा था कि आपको केजी में समझ आए केजी में कैसे करते हैं, तो आपका आएगा three five seven zero zero zero, तो ये आपका मास आ जाएगा, ठीक है जी। अब आगे देखिए जाइए, अब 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 पंगा हो गया शुरू, अब अच्छे तरीके से लेंगे। देखो जीरो से जीरो कटा, ये दो जीरो इन दो जीरो को कट करेगा, जीरो से जीरो कटा, इन दो जीरो के साथ ये जीरो कटेगा, ठीक है जी। अब देखिए तो जब मैं पहले वाला पार्ट सोल्व करता हूँ तो ये आ जाएगा बेटा twenty five into forty two into twenty five, तो आपके पास जो है उसका जो आंसर है वो आ जाएगा टू सिक्स टू फाइव जीरो, ठीक है, तो ये मेरे पास यहाँ पे आंसर आ जाता है। प्लस, प्लस जी, प्लस कितना आया, five into four into twenty five, five into four into twenty five, five into four into twenty निकलता है, एक बार फिर से करता हूँ मैं, five into four into twenty five, तो फाइव हंड्रेड ऑब्वियस है, तो यहाँ आना था फाइव हंड्रेड। ठीक है, अब मुझे क्या करना है जी, आपको भी पता है यार, इसमें ऐड करिए two six two five zero को, तो फाइनली आपके पास एम आइस निकालने के लिए two six seven five zero divided by three five seven zero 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 करना पड़ेगा। ठीक है, तो बस जी फिर जो है वो करेंगे three five seven zero zero zero, three five seven zero टका हमारा प्रॉपर एक प्यारा सा आंसर आ चुका है, वो है zero zero seven four nine है, तो फोर नाइन अप्रोक्सीमेटली फाइव हो जाएगा, तो zero point zero seven five, हाँ ये के जी है, <laughs> this is के जी, this is के जी, या फिर सेवेंटी फाइव ग्राम आपका आंसर बनेगा। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला जो न्यूमेरिकल था वो सॉल्व करना था। अब हमने पता नहीं कितनी बार ऐसे वाले न्यूमेरिकल किए हैं, I hope आपको समझ में आ जाएगा कैसे इसके आंसर्स आपने देने होते हैं, ठीक है ना। चलिए अब आपको लेके चलता हूँ आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो अब हम बात करेंगे बेटा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की। कहता है define the term specific latent heat of fusion of substance, मैं पहले भी बता चुका हूँ, अभी आंसर दिखा दूंगा। कहता है, uh, what energy change would you expect to take place in the molecules of the substance when it undergoes a change in its temperature? तो देखिए अगर टेम्परेचर में चेंज आ रहा है इसका मतलब है कि मेरे मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है वो बढ़ रही है। Please try to understand, average kinetic energy of the molecule is directly proportional to the temperature. Temperature जितना बढ़ेगा एवरेज काइनेटिक एनर्जी हर एक मॉलिक्यूल की भी बढ़ती जाती है। फिर कहता है कि सेकंड पार्ट में कहता है कि a change in its state. देखिए अगर चेंज स्टेट में आ रहा है, टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा, तो बस आप प्लीज ये समझ लीजिए कि जो आपके, अ, मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूल्स की जो सेपरेशन है वो एक्चुअली में बढ़नी शुरू हो चुकी है और, अ, एवरेज काइनेटिक एनर्जी में कोई भी चेंज आपका नहीं आता है। बाकी ये आपके प्रॉपर आंसर मैंने लिख के दे दिया, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब आपको लेके चलता हूं आपको मैं, अ, नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन की तरफ। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की। अ, तो देखिए कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है यार। फिफ्टी ग्राम ऑफ आइस आपको दिया हुआ है, उसको एक लिक्विड में डाला जा रहा है जो कि तीन सौ ग्राम का आपका है, at thirty degree Celsius. Final temperature find करना है यार, ये बिल्कुल ऐसा वाला क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, मैं जल्दी जल्दी बस आपके लिए कर देता हूँ कि यार देखिए ये लिक्विड है, लिक्विड मेरा यहाँ पे थ्री हंड्रेड ग्राम का है, इनिशियल टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस है, फाइनल कॉमन टेम्परेचर कोई भी टी हम यहाँ पे लेट कर लेते हैं। बर्फ जो है ऑब्वियस है क्या करेगी, पहले आपकी वो मेल्ट होगी, मेल्ट होने के बाद उसका टेम्परेचर राइज होगा जब तक वो टी नहीं पहुंच जाता।
इसका मतलब ये हुआ कि heat gained by, heat gained by, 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 by क्या, by ice is equal to heat loss by liquid. पानी नहीं है, लिक्विड है, ध्यान रखना। तो ये हो जाएगा बेटा M of ice and specific heat नहीं नहीं latent heat of ice melt हुआ है ना, प्लस मेल्ट होने के बाद टेम्परेचर राइज हुआ है, तो M of ice into specific capacity of water, क्योंकि आइस मेल्ट होकर पानी बनता है, और change in temperature of water is equal to M of, uh, liquid, specific capacity of liquid and change in temperature of liquid. बस जी, तो एम ऑफ आइस, uh, 50 है ग्राम, 336 आपको वैल्यू दी हुई है, प्लस यहाँ पे 50 इंटू यहाँ पे आ जाएगा आपके पास 4.2 दिया हुआ है। चेंज इन टेम्परेचर बेटा 0 से टी है तो इसलिए टी ही आएगा। मास ऑफ लिक्विड 300 ग्राम का है, लिक्विड के स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी 2.65 आपको दिया हुआ है, और साथ में इसका चेंज इन टेम्परेचर 30 से टी है तो 30 माइनस टी हो जाएगा। अब ऐसी कैलकुलेशन यार मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको, है ना, तो मैं डायरेक्ट आपको आंसर दे रहा हूँ। So when you solve it आपका आंसर 7.014 डिग्री सेल्सियस आपको मिलता है। So when you solve it you will get it. तो ये आपका करने का तरीका है, ठीक है। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 35 की। कहता है calculate the amount of ice which is required to cool 150 gram of water containing in vessel. Vessel आ गया फिर से, ठीक है। सच दैट की फाइनल टेम्परेचर 5 डिग्री सेल्सियस हो जाए। बहुत सिंपल है, देखिए आपके पास वेसल है, उस वेसल का जो मास है वो 100 ग्राम है, इनिशियल टेम्परेचर वही होगा जो उसके कंटेंट का होगा। जो पानी अंदर डला हुआ है वो 150 ग्राम का है और इसका टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है, तो इसका भी 30 डिग्री सेल्सियस होगा। अब इसमें मास ऑफ आइस बोली गई है, यार पता नहीं हमने ये मुझे लगता है चौथा पांचवें वो क्वेश्चन होगा जिसमें हमने एग्जैक्ट वही किया बार बार। देखो आप देख रहे हो क्वेश्चन कैसे रिपीट होते हैं, ढंग से प्रीवियस ईयर करो, ऑटोमेटिकली आपका सारा कवर हो जाएगा। ये जो बर्फ है ये आपका 0 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, ये आपकी आइस जो है वो 0 डिग्री सेल्सियस है। पहले क्या होगा यार बोलो, मेल्ट होगा, उसके बाद क्या होगा, टेम्परेचर राइज होगा। ये काम तो होना ही होना यार, मेल्ट होना है, राइज होना टेम्परेचर, ये दो चीजें होती है। अच्छा जी, तो ये है आपका 150 था क्या? हाँ ये 150 आपका दिया हुआ है, बस कुछ भी नहीं यार। तो heat gain by ice is equal to heat loss by water plus calorimeter, calorimeter, बस ये है। सो देखिए आइस तो करेगा बेटा M of ice, L of ice. अब वो पता नहीं कितनी बार बता दिया यार, अब तो मैंने अब आपको आ जाना चाहिए यार, ऐसे नहीं कि अभी भी नहीं आ रहा, गलत बात है फिर तो।
तो हीट लॉस बाय पानी की बात करो तो mass of water, specific capacity of water. और अगर आपको सब कुछ समझ में आया है और ये न्यूमेरिकल समझ में आता है तो कमेंट बॉक्स में लिखो कि हाँ सर आ गया, और क्या हम्म, कराई जा रहा हूँ, कराई जा रहा हूँ, थोड़ा पता तो लगे तो मैं आ भी रहा है कि नहीं। तो हीट लॉस बाय वाटर, तो हीट लॉस बाय वाटर की अगर मैं बात करता हूँ तो इसमें आ, कितना हीट लॉस हुआ है यार, अच्छा पहले लिख लेते हैं ना, ये वाटर है plus mass of calorimeter, specific capacity of calorimeter और change in temperature of calorimeter. तो मास ऑफ आइस ये तो फाइंड करना है, मास ऑफ आइस कॉमन निकाल ले भाई। यहाँ पे आ गया L of ice, L of ice तो दिया हुआ है यार 336 plus specific heat capacity of water 4.2, change in temperature zero से कॉमन टेम्परेचर क्या है यार इसका 5 है, तो 0 से 5 हुआ है तो चेंज कितना आया 5 का ही आएगा, right. Is equal to mass of water 150, specific heat capacity 4.2, change in temperature 30 से 5 होगा भाई तो 25 आएगा, चेंज चेंज डालना होता है। मास ऑफ कैलोरीमीटर 100 ग्राम का है, उसकी स्पेसिफिक 4.2 है, चेंज इन आप देखेंगे तो 25 ही आएगा। मैंने कहा ना कैलोरीमीटर का वही होता है जो उसके कंटेंट का होता है, सिंपल सी बात है यार, इतने सिंपल से और क्या बताऊंगा आप, है ना, ठीक है। तो बेसिकली आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलो मैं आपके लिए प्रॉपर कर ही देता हूँ सॉल्व यार, एक बार अपने अपनी तरफ से फिर से रीचेक कर लेता हूँ सारा मैं, ठीक है। लीजिए, तो सबसे पहले तो हम इसको हटाएंगे। देखिए तो हमारे पास है 4.2 इंटू फाइव, ठीक है, 21, उसमें प्लस कर देता हूँ 336, तो मेरे पास जो है व्हेन यू सॉल्व इट तो आपका पता क्या बन रहा है, यहाँ पे बन रहा है एम ऑफ आइस, ये देखिए तुम्हारा बन गया M of ice into five three fifty seven, three fifty seven बनेगा, is equal to, is equal to अब आ जाता है 150, 150 में मल्टीप्लाई करेंगे 4.2, मल्टीप्लाई करेंगे 25, लो जी हमारा जो आंसर है वो बनता है 15750 प्लस, अब इसमें प्लस क्या करना है मुझे, ये 100 लेना है, उसको 4.2 से आप मल्टीप्लाई करेंगे, इसी में आप 25 मल्टीप्लाई कर दो यार, तुम्हारे पास ये बनता है 10500। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें मुझे प्लस करना पड़ेगा क्या, 15750, ठीक है। तो तुम्हारे पास आ जाएगा ये सॉल्व करके 26250। तो एम ऑफ आइस निकालना है तो 26250 डिवाइडेड बाय 5357, तो डिवाइड बाय आप करेंगे 357, ठीक है। तो आ, आपका जो आंसर है वो आ जाता है 73.5 टू नाइन है तो इसको टू नाइन है तो थ्री लिख सकता हूँ मैं। तो ये आपका फाइनल आंसर आपको मिलता है। ठीक है, मैं एक बार फिर इसको चेक कर लेता हूँ सारे को कंप्लीट, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो। Four point two into five, ठीक है, twenty one plus three three six, तो थ्री फिफ्टी सेवन तो ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है उसमें तो। ठीक है, ये डन है। इसके अलावा, इसके अलावा क्या है हमारे पास, one fifty, um, into four point two into twenty five, ठीक है। So when you do this तो आपके पास वन फाइव सेवन फाइव ज़ीरो मिलता है, ये भी ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। उसके बाद हंड्रेड इंटू, हाँ यही तो गड़बड़ ही, यही तो गड़बड़ थी, यही तो गड़बड़ है बबुआ। ये आपका फोर पॉइंट टू थोड़ा ना है, या कैलोरीमीटर का जीरो पॉइंट फोर होता है, यही तो गड़बड़ हुई, यही तो गड़बड़ हुई। तो हंड्रेड इंटू जीरो पॉइंट फोर करेंगे, देखो ऐसे होता है, देखो पता तो होता ही है वो इतने, अब देखो इतनी देर से मैं पढ़ा रहा हूँ, इतनी देर से पढ़ा रहा हूँ, तो वो ना एकदम से बस हो जाता है, पता नहीं लगता। लेकिन चलो कोई नहीं, पता लग गया एंड, क्योंकि मुझे आंसर सही लग नहीं रहा था तभी मैंने दोबारा रीचेक किया इसको। हाँ तो अब थोड़ा बड़ी ना बात, हाँ तो बेसिकली मैं तुम्हारे लिए ना एक काम करता हूँ, यहाँ से ये सब उड़ाता हूँ, मैं फिर से कर दूँगा, कोई दिक्कत नहीं, फिर क्या हो गया। देखिए तो यहाँ पे मैंने इसको किया सॉल्व, सॉल्व करने के बाद यहाँ पे आया थाउजेंड। हाँ अब ठीक लग रहा थोड़ा सा। अब एक काम करते हैं ना, इसी में प्लस कर देता हूँ वन फाइव सेवन फाइव जीरो को, वन फाइव सेवन फाइव जीरो को, तो ये सॉल्व करके बना वन सिक्स सेवन फाइव जीरो। तो mass of ice will be one six seven five zero divide by three fifty seven, अब आएगा तो डिवाइड बाय थ्री फिफ्टी सेवन, तो अब आपका आंसर जो बन गया है फाइनल वो है forty six point nine one eight है, तो नाइन टू कर देता हूँ, तो ये है आपका फाइनल आंसर। तो ये है, तो आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने कैलोरीमीटर के ऊपर और फोर मार्कर बेस्ड जो न्यूमेरिकल थे वो डिस्कस किए। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन, ये जो न्यूमेरिकल्स मैं करा रहा हूँ वो सब समझ में आ रहे हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ अगर शेयर करेंगे तो हमारे लिए भी बहुत बढ़िया होगा। और, अ, आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.